तो गुड मॉर्निंग और सुबह सुबह का राम राम जी। कैसे हैं आप लोग? तो आज हम एक नई रेसिपी बेसन आटे की करारी पूड़ी के साथ शुरुआत करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं बनाने का तरीका। हमको तीन कटोरी गेहूँ का आटा ले लेना है और एक कटोरी बेसन। ये दोनों मिलाकर जब पूड़ी बनाते हैं तो इसका टेस्ट ही कुछ अलग रहता है। अजवाइन ले लेना है क्रश करके और इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, देखने में बहुत सुंदर दिखता है लाल मिर्च पाउडर हल्का हल्का। और इसमें कस्तूरी जो मेथी होता है उसको भी थोड़ा सा ले लेना है। इसको आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक भी लेना है। ये जो पूड़ी है ये खाने में बहुत ही टेस्टी और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है टिफ़िन में। तो मैं सुबह प्राय इसी को बनाती हूँ। मंगरेल भी डाल लेना है और ये बहुत ही जल्दी बनता है। जब कुछ जल्दी बनाने का मन करे तो मैं इसी पूड़ी को बनाती हूँ। और हल्का सा हल्दी और इसको गूँथ लेना है। जैसे हम पूड़ी गूँथ, पूड़ी का आटा गूँथते हैं उसी प्रकार का गूँथ लेना है। ना बहुत बहुत ज़्यादा कड़ा नहीं रहेगा और बहुत ज़्यादा गीला नहीं रहेगा। और लोई काट लेना है इसका। और जैसा हम पूड़ी बनाते हैं वैसे ही बनाना है इसको। और ये पूड़ी जो है सभी को बहुत पसंद आती है, आप भी ट्राई करिएगा। और ये देखिए मैं बेल के रख रही हूँ। कढ़ाई गर्म हो चुका है। कढ़ाई में तेल डाले थे, अच्छी तरह गर्म हो गया है। अब हम पूड़ी तलना शुरू करते हैं। तो ये अब पूड़ी जो है तलना शुरू हो गया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देखने से ही <laughs> खाने को मन करता है। और गर्मा गर्म पूड़ी का तो जवाब ही नहीं। और टेस्ट में भी बहुत अच्छा और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है गरम गरम पूड़ी। हमारे यहाँ तो अभी से डिमांड चालू हो गया है, सब बैठ गए हैं टेबल पे बोलना चाहिए। तो ये रहा करारी बेसन और आटे की करारी पूड़ी। कैसा लगा आपको बताइएगा। इसी प्रकार से हमको पूरी पूड़ी को तल लेना है और इसका स्वाद जो है सभी लोग बोल रहे हैं बहुत टेस्टी लग रहा है और ये बहुत जल्दी बन जाता है। तो आप भी इसको बना के देखिएगा।
वैसे तो पूड़ी जो है, आलू की पूड़ी, गोभी की पूड़ी बहुत ही अच्छी लगती है। इसको भी एक बार ट्राई करिएगा, बेसन और आटे की पूड़ी। तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा। और आपने मुझे इतना समय दिया मेरा वीडियो देखने के लिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं बहुत जल्दी एक नई रेसिपी लेके आऊँगी। ये रहा बेसन आटे की करारी पूड़ी। आप लोग इसको टेस्ट करिए और बनाइए भी और बताइए भी कैसा रहा। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय जोहार। Thank you.